नमस्कार दगडियों, स्वागत है उत्राखन पोस्ट में आपका कोरोना संकट के बीच सोबमार एक जून से देश भर में वन नेशन वन राशनकार योजना लागू हो गई है मोधी संकार की इस योजना से देश के 67 करोर लोगों को फायदा मिलेगा देश भर में चलेगा राशनकार इस योजना की खास बात यह है कि इसके तैत उभोगतार राशनकार का लाप देश के किसी भी कोने में उठा सकेंगे आसान बार्शा में आपको समझाएं तो एक राज़ से दूसरे राज़ में जाने पर आप अपने राशनकार का इस्तमाल कर सकते हैं इस कार्ट से दूसरे राज़ से भी सरकारी राशन खरीच सकते हैं मौझूदा सवे में जिस जिले का राशन कार्ट बना होता है आपको उसी जिले में राशन मिल सकता है भाई अगर आप जिला बदल लेते हैं तो फिर इसका फाइदा आप पो नहीं मिलता एक देश एक राशन कार्ट लागू होने के बाद गरीबी रेखा कि नीचे वाले लोग किफायती खीमत पर देश के किसी भी कोने में राशन खरीद सकते हैं वितमंत्री निर्मरा सीता रमण ने बताया था कि 23 राज्यों में मौझूद 67 करोड राशन कार्ट धारक अगस्त 2020 तक नेशनल पोर्टिबिलिटी के तहत आ जाएंगे अब सवाल ये कि पुराने राशन कार्ट का क्या होगा सरकार का कहना है कि इससे ब्रश्टा चार और फर्जी राशन कार्ट में कमी आएगी एहम बात ये है कि इसके लिए किसी नए राशन कार्ट की जरूरत नहीं होगी मतलब ये कि आपके पुराने राशन कार्ट ही इसके लिए मानने होंगे केंजिस सरकार ने इस पश्ट किया है कि वन नेशन वन राशन कार्ट योजना लागू होने के बाद भी पुराना राशन कार्ट चलता रहेगा उसी को केवल नए नियम के आधार पर अपडेट कर दिया जाएगा जिससे वो पूरे देश में मानने हो जाएगा यानि आपको इसके लिए कोई नया राशन कार्ट बनवाने की जरूरत नहीं है पहले से जिनके पास राशन कार्ट है उन सबको उसी राशन कार्ट के आधार पर वन नेशन वन राशन कार्ट का फाइदा मिलेगा अगला सवाल कैसे मिलेगा योजना का फाइदा वन नेशन वन राशन काड योजना का लाब लेने के लिए आपके पास दो दस्तावे जरूर होने चाहिए पहना तो आपका राशन काड और दूसरा आधार काड इस योजना का आप फाइदा उठाना चाहते हैं तो आपका वेरिफिकेशन आधार नंबर के आधार पर ही किया जाएगा पीडियस के हर राशन काड की दुकान पर एक electronics point of sale device होगा और उसी से लाभार्ती का वेरिफिकेशन उसके आधार नंबर के आधार पर किया जाएगा इसलिए आपको अपने राशन काड और आधार काड को साथ पे रखना ज़रूरी होगा आपको मता दें कि राश्ट्रिया खादी सुरक्षाद इनियम 2013 के मताबिक देश के 81 करोड लोग जन्वित्रन प्रडाली के तहट उचित मूली की दुकान से 3 रुपे प्रती किलोग्राम की दर से चावल और 2 रुपे प्रती किलोग्राम की दर से गेहु राशन कार्ट को आधार से लिंग कराने की आखरी तारिख 30 सितंबर है। इस संदर्ब में केंद्रिय थादिम अंचाले ने कहा है कि अभी आधार से जुड़े नहीं होने के बावजूद राशन कार्ट धारकों को राशन मिलता रहेगा। राज्यों और केंद्र शासत प्रदेशों को निर्देश दिया गया है कि किसी भी लाबार्ती को उसके हिस्से का राशन देने से मना नहीं किया जा सकता।